नमश्कार दोस्तों वेलकम टू दा चैनल बैंकिंग बंदू लेकर आएं आपके लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का डायमंड करेंट अकाउंट दोस्तों अगर आप बिजनिस मैन है आपका बिजनिस अच्छा खासा है तो हम आपको यह सजेस्ट करेंगे कि आप स्टेट में हम आपके साथ डिसकस करेंगे वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों जल्दी से चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसी अच्छी इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो हम आपके लिए रोज अपने चैनल पर ऐसी वीडियो लेकर आते हैं जो आपको आर्थिक फायदा देंगी financial decision लेने में आपकी मदद करेंगी जैसे कि banking से related videos investment insurance finance सारी एसी demos जो कहीं ना कहीं आपको आर्थिक फायदा देंगी current अक्वाइब आप डोस्तों current account जो होता है वह mainly business ministry होता है क्योंकि उसमें unlimited transactions आब कर सकते हैं जो आपका budget खाता होता है यानि savings bank account जो होता है उसमें limited number of transactions है वो ही allowed होते हैं आपके लिए लेकिन current account में आप unlimited transactions कर सकते हैं इसलिए current account में जो आप पैसा maintain करेंगे उसमें आपको कोई interest कोई ब्याज नहीं मिलता है अगर आपको state bank of India में current account खुलवाना है तो current account के काफी सारे variants होते हैं जैसे regular current account होता है, gold current account, diamond current account, regular current account और gold current account की वीडियो अल्रेडी हम अपने channel पर upload कर चुके हैं अगर आप वो चाहते हैं तो आप channel विजिट कर सकते हैं चैनल को subscribe कीजिए वहीं पे आपको वीडियो मिल जाएगी नीचे description box में भी हमने link दे दिया है regular current account और gold current account का अब इस वीडियो में हम जानते है diamond current account क्या है, यह State Bank of India की official website आपके सामने खुली हुई है आपको slide करके यहां सबसे नीचे आना है, नीचे business section में आपको मिलेगा current account State Bank of India का current account, current account पे जैसी आप जाएंगे आपको वहां पे काफी सारे variants दिखेंगे, current account के बहुत सारे type होते हैं जो आपको यहां site पे देखने के लिए मिलेंगे, यह देखिए सबसे पहले आपका regular current account, gold current account इसकी detailed वीडियो अलड़ी हम बना चुके हैं, नीचे description box में आपको link दे दिया गया है फिर बात करते हैं diamond current account की, diamond current account के लिए जो सबसे पहली चीज है वो यह है कि monthly average balance आपको 5 लाक रुपे maintain रखना होगा अपने current account में यहां पे daily balance की बात नहीं हो रही है, average balance, average 5 लाक रुपे आपको monthly रखना होगा बाकी और details जान लेते हैं इसकी diamond current account की State Bank of India का यह देखिए, जो यह diamond current account है, elite businessman, top professionals, उनके लिए ideal है अगर आपका अच्छा खासा business है, आप 5 लाक रुपे maintain करने के सक्षम है तभी आप diamond current account खुलवाएं, otherwise आपके charges भी कटेंगे इसके features देख लेते हैं, पहला monthly average balance 5 लाक रुपे आपको maintain रखना है free cash deposit, cash deposit आप 100 lakhs, यानि 1 करोड रुपे पर महीने free cash deposit आप कर सकते हैं unlimited cash withdrawal है, home branch से, home branch से आप कितना भी cash निकाल सकते हैं neft और rtgs का जो है, वो commission नहीं लगेगी, free of cost आप भेज सकते हैं demand draft कितने भी unlimited free आप बना सकते हैं checks आपको कितने 700 पर मंथ, 700 checks हर महीने आपको free मिलेंगे premium business debit card, यानि जैसे ATM card होता है, उसी तरह के current account holders के लिए premium business card आपको दिया जाएगा debit card, जिसकी limit जो होगी वो 2 lakh रुपे पर दे पर दे ATM से 2 lakh रुपे आप निकाल सकते हैं state bank of India की किसी भी brand से withdrawal और deposit कर सकते हैं corporate internet banking, exclusive product है current account holders के लिए free में आपको corporate internet banking दी जाएगी diamond के case में next देखते हैं, charges आपके क्या क्या है charges जैसे कि आपको बताया, 5 lakh रुपे पर मंथ आपको maintain करना ये charge नहीं है, ये एक requirement है corporate internet banking आपको free of cost मिल रही है statement, current account का statement, हर महीने आपको free मिलेगा एक बार लेकिन अगर आप दुबारा मांगेगे, तो आपके charges लगेंगे 100 रुपे plus GST, per 40 entries, हर 40 entries पे 100 रुपे plus GST आपको देना पड़ेगा, अगर आप दुबारा मांग रहे है statement, एक बार statement लेने पे आपका कोई charge नहीं लगेगा जैसे कि आपको बताया, 700 checks per month free of cost हैं उसके बाद अगर 700 से भी ज़्यादा checks की आपको ज़रूरत पड़ती है तो 3 रुपे plus GST हर एक check का charge है यानि कि अगर आप 25 leaflets की checkbook मंगाते हैं तो वो 75 रुपे plus GST charge होगा और 50 leaflets की मंगाते हैं तो 1.500 रुपे plus GST इधर से उधर आपको account transfer करना है, free of cost आप कर सकते हैं cash deposit जैसे कि आपको बता है, 1 करोड रुपे हर महीने आप जमा कर सकते हैं चाहे आप CDM में जमा करें, यानि cash deposit machine में करें, recycler में करें green channel पर एक कहीं पर भी करेंगे आप 1 करोड रुपे पर मंथ आप कर सकते हैं इससे उपर अगर आप जाते हैं तो आपके charges लगेंगे, charges क्या है minimum 50 रुपी प्लस GST या maximum 20,000 रुपे प्लस GST ये 1000 रुपे पर आपको 75 पैसे देने होते हैं, अगर आप non home branch में cash deposit करते हैं उसकी limit है 5 रुपे पर डे, एक दिन में non home branch में 5 रुपे आप जमा कर सकते हैं home branch की बात करें, cash withdrawal home branch से आप कितना भी कर सकते हैं, एक दिन में non home branch से अगर आपको cash withdrawal करना है तो आप केवल एक लाख रुपे पर डे, एक लाख रुपे पर डे कर सकते हैं, third party check नहीं, acceptable होगी non home branch में sales के जो checks हैं, सिर्फ वही एक लाख तक के आप non home branch से ले सकते हैं premium business debit card आपको मिलेगा, dd, dd 5000 तक के free, 5000 नहीं नीचे देखिए, 5 से 10, 10,000 से 1 लाख सारे dd आपके free of cost बनेंगे neft, rtgs चाहें आप branch में करें, internet banking के थू करें, mobile banking के थू करें, सब free है, neft और rtgs दोनो cash pickup की facility है, आपके लिए 1,00,000 रुपे per day तक free रहेगा, आपके लिए, account keeping charges आपको देने पड़ेंगे, 5,500 प्लस GST नीचे सबसे last में देखिए, अगर आप monthly average balance maintain नहीं करते हैं, यानि जैसे कि आपको बताया, 5,00,000 रुपे अगर आप maintain नहीं करेंगे और अगर आपका monthly average balance, 2,500,000 से नीचे जाता है, तो 4,000 प्लस GST charge लगेगा, और 2,500,000 से ऊपर, लेकिन 5,000,000 से कम है, तो 2,000 प्लस GST आपका charge लगेगा तो ये था State Bank of India का diamond current account, जैसे कि आपको बताया, हमने regular current account और gold current account की already video बनाई है, आप देख सकते हैं, compare कर सकते हैं, चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा और बाकी दोस्तों के साथ भी अपनी ये video share कीजेगा, ताकि वो भी इसका फायदा ले सकें, चैनल को जरूर subscribe कीजेगा, आपका दिन शुभो, धन्यवाद